इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं कि Java Script क्या होती है यहां General Introduction of Java Script दिखेंगे हम तो Java Script की Requirement क्यों आई मैं आपको बता जूँकि कि Java Script क्या एक Client Side Descripting Language है Client Side Descripting Language है मत्तब कि Java Script का Code जो है वो Client Side पे Execute होता है तो इसकी Requirement क्यों आई कि देखो हमने पढ़ा पहले HTML HTML का काम क्या था कि वेब पेज पे जो जो Contents डिस्प्ले करने हैं को लिखने के लिए हमने HTML का यूज किया फिर उसके बाद उसमें थोड़ी बहुत हम फॉर्मेटिंग कर सकते थे content के फिर आया CSS जिससे हम वेब पेज को Decorate कर सकते हैं वेब पेज को लोड़ करने पर दूसरी पार पर अगर उस वेब पेज को दिखते हो आपको Contents वही दिखेंगे चाहिए अब हजारों बात देख लो आपको Contents से में दिखेंगे कोई भी उन Contents में चेंग नहीं होगा बट अगर हम वेब पेज को कोई functionality प्रोवाइट करना चाहते हैं कोई programming कोई code देना चाहते हैं कि ऐसा करने पर यूजर अगर यहां पर यहां पर mouse रखे तो यह highlight हो जाए यह अगर वो उसको किसी text box में entry करनी है अगर वो कोई mistake करता है तो उसको error message आजाए तो अगर आप functionality प्रोवाइट करना चाहते हो तो वेब पेज में की user जो भी input दे रहा है उसके recording कुछ action perform हो तो उस case में आपको programming language का यूज करना तो programming या functionality वेब पेज को provide करने के लिए किसका use किया जाता है javascript का तो javascript allow content to change dynamically तो javascript के help से जो वेब पेज का content है वो dynamically change भी होगा और यह किस पे depend करेगा user किस type के actions perform कर रहा है ठीक है तो dynamic web pages को design करने के लिए कि यानिकी time के साथ साथ contents अगर web page में आपको change होते हुए दिख रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप जो web page देख रहे हो वो dynamic web page है लेकिन अगर आप दिख रहा है कि आप हजारों बर उस web page को देख लो बात उसके content वैसे के वैसे हैं में कोई changes नहीं हो रहे हैं इसका मतलब है उसमें javascript का use नहीं किया गया है तो javascript is a client-side scripting language it is used to double-side programs तो ये client-side programming language client-side के लिए programs बनाया जाते हैं जिसमें कि client जो operations परफॉर्म कर रहा है उसके recording उसमें कुछ changes दिखेंगे आपको it can be embedded in html document इसको हम html document में embed करते हैं यानि कि ये से html code के अंदर लिखा जाता है या फिर हम external javascript भी लिख सकते हैं तो तो टाइप से हम javascript को use कर सकते हैं एक तो html में embed करके html के code के अंदर लिखके और दूसरा external file बना के जैसे css को हम use कर सकते थे html file में लिखके य nescape का product है यानि nescape company ने इसको develop किया हुआ है initially इसका name था mocha उसके बाद इसका नाम आया live script और finally इसका नाम आगे javascript javascript enable browser can interpret javascript code अगर javascript को execute करवाना है तो browser के अंदर javascript का interpreter होना चाहिए और अभी जितने भी browsers आ रहे हैं वो सभी उन सभी में inbuilt javascript का interpreter होता है और जिसमें नहीं होता है उसको उसमें उसका plugin download करके use किया जा सकता है to embed javascript in html we must have to write following code in html file अगर आप चाहते हो कि javascript का code आप अपनी html file में लिख सको तो आपको उसकी coding कैसे लिखनी पड़ेगी आपको use करना पड़ेगा script tag का script tag का use करना पड़ेगा script जैसे हम css use करना चाहते हैं तो हमें क्या लिखना पड़ता है style tag use करना पड़ता है script के लिए javascript को embed करने के लिए html page में आपको script tag का use करना पड़ेगा और type equals to क्या रखना पड़ेगा text obliq javascript इसका मतलब है हम html में javascript को embed कर रहे हैं इसलिए type कर रखा है text obliq javascript जब हम css को embed कर रहे थे तो हमने यहां पर क्या लिखा था text obliq css यहां पर script tag का use होगा किसी भी javascript के code को html में लिखने के लिए script tag can be placed in the head or body section of html script tag को आप head में भी लिख सकते हो body में भी लिख सकते हो ठीक है दोनों ही case में लिख सकते हो अगर आपने उसे body section में लिखा तो क्या होगा जैसे ही web page load होगा वैसे ही javascript का code execute हो जाएगा लोगा है लेकिन अगर आप इसने head section में ऌसको लगते हो तो body section के execute होने से पहले आपका JavaScript code execute होगा क्योंकि यह head के अंदर है तो head body से पहले आता है फिर हम body लिखते हैं तो body में जो code है उसके execute होने से पहले हमारा javascript का code execute हो जाएगा आप दोनों ही जगर रख सकते हो आपकी requirement क्या आप उसके recording इसको place कर सकते हैट section में या तो body section of html code में ठीक है तो if we place script tag in body section then the script execute as the page loads and if we place script tag in head section then script execute before the main body तो अगर हम example देखें एक program देखें javascript का embedded javascript का तो हमने html लिखा फिर body tag के अंदर हमने यहाँ पर script tag यूज किया है हमने type रखा है text obliq javascript और document.write hello यहाँ पर हमें web page पर web document पर कुछ भी अगर print करवाना है जैसे हम c++ में cout का यूज करते थे c में printf का यूज करते थे यहाँ web page पर आपको कुछ भी javascript के through print करवाना है तो आपको document.write का यूज करना पड़ेगा हमने document.write लिखाय तो इसका मतलब है कि hello जैसे ही आपका web page load होगा आपके web page पर क्या दिखेगा hello लिखा हुआ यह script का close यह body tag का close और यह HTML का close तो इस type से हम javascript को embed करते है HTML के अंदर और दूसरा method के है external javascript यूज करके if you want to use the same script on several pages it would be it could be a good idea to place the code in a separate file rather than writing it on each web page ठीक है तो अगर आप एक ही javascript के code को multiple यह several web pages में use करना चाहते हो तो आप एक external javascript की file बना लो और उसको save कर लो .js से ठीक है तो उस case में क्या होगा इन .js javascript की file को आप इन सब में refer कर लो जिन web pages में उसको use करना चाहते हो तो benefit बिल्कू css की तरह जैसे हमने external css use कर सकते हैं external css बनाते हैं और उनको multiple web pages में use करते हैं तो हमारा काम कम हो जाता है तो यहां पर भी अगर एक ही javascript के code को आपको multiple web pages में use करना है तो आप external jss बना लो और उसको save कर दो .js extension से और फिर उसको web pages के अंदर use कर लो तो अगर कोई भी update करना होगा तो आपको एक ही file में update करना पड़ेगा ना कि सारे web pages में तो to create external javascript write code in a separate file and save it with the extension .js तो अगर आप external javascript बनाना चाहते हो तो आपको एक separate file बनानी पड़ेगी और उसमें आपको javascript का code लिखके उसको .js से save करना पड़ेगा जैसे हमने लिखा xyz.js और अगर फिर इस javascript file को अगर आप html में use करना चाहते हो तो आपको same way script tag का use करना पड़ेगा और type equals to text obliq javascript लिखना पड़ेगा पर यह optional होता है क्योंकि by default javascript use हो रही है यही मानता है browser जो scripting language use हो रही है वो javascript ही होगी यह मानता है तो आप लिखोगे तो भी correct नहीं लिखोगे तो भी कोई error नहीं आएगा तो script tag में आप type लिखोगे in double quotes में text obliq javascript फिर source क्या होगा xyz.js किस file को हम इसमें use करना चाहते हैं xyz.js को script का closing आजाएगा फिर body tag का close फिर html tag का close यहाँ पर आप कितने भी script tag use कर सकते हो ठीक है आप जितने चाहो script tag use कर सकते हो जैसे css में क्या होता था सिर्फ आप एक ही link tag use कर सकते थे किसी external css को use करने के लिए पर यहाँ पर आप multiple script tag का use कर सकते हो html code के अंदर next uses of javascript क्या क्या है it is used for client site validation user registration form यह different type के form website पे web pages पे fill करता है अगर वो mistake करता है जैसे को यह mandatory field थी उस नहीं fill की तो उसको आ जाता है कि यह जो है आपको compulsory field में entry करने इसको blank नहीं रखना है तो यह error message type का show करने के लिए field में गलत entry करी है form के तो उसको error message आजाए उसका काम वो किसके through किया जाता है javascript के through किया जाता है तो कैसे यह किया जाता है देखो क्या होता है कि web page पहले web browser उस web page की request करता है जैसे आपने आपको registration करना है तो आप registration form वाले link पर click करते हो तो जैसे आप click करते हो तो यह request किसके पास जाती server के पास server क्या करता है registration form वाला web page response में भीज देता है browser को ठीक है उसका HTML code भीज देता है HTML browser क्या करता है इस registration form के अंदर क्या होती javascript की coding भी होगी ठीक है तो यह क्या करेगा browser इस form को display कर देगा user जो जो inputs करता जाएगा अगर उसमें कोई mistake करता है तो javascript का code है browser क्या करेगा उस javascript code को interpreter को देदेगा interpreter क्या करेगा उसको machine code में convert करके देगा और browser उसको execute करेगा तो अगर आपने कोई error किया होगा तो error message आपको display हो जाएगा ठीक है फिर जब पूरा validation होता है कि आपने पूरी सारी fields जो है सही enter की है उसके बाद ही browser जो है इस web page को इस form को submit करता है किसको server को तो जो भी mistakes चेक की जा रही है आपके form में कि आपने कोई error तो नहीं की है जिसके recording जो आपको बोला गया है वैसे ही आपने entries की है कि नहीं तो यह होता जो है validation process जी कि आपने valid entry करी है कि नहीं की दिये तो javascript can validate form data before it is submitted to a server javascript क्या करता है data को validate करता है जो आपने data form में enter किया हुआ है और जब और जब और रिक्वेस पहले server के पास जाती फिर correction में response आता फिर कुछ अलग mistake करी तो वो check होने जाता फिर response आता तो इसमें time ज्यादा लग जाता और server को भी processing ज्यादा करनी पड़ती तो इससे बचने के लिए है कि हम javascript code कर यूज करें और इसको कहां पर execute करवा ले validation checking validation process जो है validation की processing कहां करवा ले browser पर client side पर तो इसलिए client side validation के लिए यूज होता है it can read and write the html elements html के जितने भी elements है चाहे buttons, text, headings, paragraph जितने भी html के elements है इनको javascript क्या कर सकती है read भी कर सकती है और उन पर write operation भी perform कर सकती है it helps in communicating with server, server के साथ communication करने के लिए भी हम इसका use करते है it is used to add functionality to a web page, web page को functionality देने के लिए भी आप इसका use कर सकते हो जैसे अगर user जो है mouse रखता है किसी particular area पे, web page के किसी particular text पे अगर वो mouse रख रहा है तो highlight हो जाए या menu पे click करे तो उसके menu open हो जाए ठीक है तो कुछ भी अगर user कोई action perform कर रहा है और उसके according आप चाहते हो कि कोई functionality perform हो तो उस case में आप JavaScript का use कर सकते हो तकि JavaScript का use क्या होता है functionality provide करना web pages को जबकि CSS और HTML उसको कोई functionality नहीं provide करते हैं हम उसके help से HTML और CSS के through कोई calculation नहीं perform कर सकते हैं कुछ action कुछ code नहीं execute करवा सकते हैं बट यहां पर हम JavaScript के through ऐसा कर सकते हैं आप नहीं कर सकते हैं